नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। आज है शरद पूर्णिमा। अपने मन की चिंता को दूर करने और लक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा दिन है ये। इस दिन आप बहुत आसानी से सारी चिंताओं को दूर कर सकते हैं और मां लक्ष्मी को भी प्रसन्न कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे शरद पूर्णिमा राशिनुसार जाने उपाय और मंत्र जो आपके लिए रहेगा शुभ। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। भगवान शिव के मस्तक पर विराजमान और चराचर जगत में सभी जीवों के मन स्वामी चंद्रमा, वैभव तथा धन की देवी श्री महालक्ष्मी की पूजा आराधना का दिन शरद पूर्णिमा 30 अक्टूबर को आश्विनी नक्षत्र में मनाया जाएगा, जो अति शुभ फलदायक सिद्ध होगा। अमृततुल्य फल प्रदान करने वाले आश्विनी नक्षत्र में पूजा आराधना करके लिया जाने वाला प्रसाद भी औषधि रूप में कार्य करते हुए शरीर को आरोग्य बनाए रखने में मदद करता है। पूर्ण कलाओं के साथ गोचर करते हुए चंद्रमा की पूजा तथा उनके किस मंत्र का जाप करके अलग-अलग राशि वाले जातक कैसे लाभान्वित हो सकते हैं, इसका ज्योतिषीय विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं मेष राशि वालों के लिए इस दिन कितना अच्छा रहेगा और क्या करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा आपकी राशि पर ही विद्यमान रहेंगे, अतः रात्रि में स्नान ध्यान करके खुले आसमान में अथवा अपने छत पर शुद्ध आसन पर बैठकर रक्षा दीप जलाएं, गणेश जी को नमस्कार करें और रात्रि में ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का ग्यारह माला जप करें। ऐसा करने से जन्म कुंडली में चंद्र जनित दोषों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। वृषभ राशि, शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा आपकी राशि से बारहवें भाव में विद्यमान रहेंगे। अपने संकल्प सिद्धि के लिए इस पूर्णिमा की रात्रि में चंद्रमा के साथ साथ माता श्री लक्ष्मी की भी आराधना करते हुए ओम श्रीमते नमः मंत्र का ग्यारह माला जप करने से हानि भाव के चंद्र जनित दोषों से आपको मुक्ति बहुत आसानी से मिल सकती है। मिथुन राशि, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा आपकी राशि से लाभ भाव में गोचर करेंगे, अतः यह दिन आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। चंद्रमा की शुभता में और वृद्धि तथा कार्य व्यापार में सफलता प्राप्ति के लिए पूर्णिमा की रात्रि में ओम चंद्रमसे नमः मंत्र का कम से कम ग्यारह माला जप करने से सभी कार्य बाधाएं दूर होंगी, रुके हुए कार्यों में भी आपको निपटारा होगा। कर्क राशि, आपके राशि स्वामी चंद्रमा इस दिन कर्म भाव में विद्यमान रहेंगे। चंद्रमा की प्रसन्नता और अस्थिर लक्ष्मी प्राप्ति के लिए इस रात्रि में ओम चंद्राय नमः मंत्र का कम से कम आपको ग्यारह माला जप करना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। सिंह राशि, पूर्णिमा के दिन धर्म भाव में चंद्रमा का गोचर आपको इष्ट कार्य में सिद्धि प्रदान करेगा। संतान सन्मार्ग पर चले और जीवन सुचारू रूप से चलता रहे, इसके लिए इस रात्रि को ओम सुधा निधिये नमः इस मंत्र का कम से कम आपको ग्यारह माला जप करने से व्यर्थ चिंताओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। कन्या राशि, इस महापुण्य फलकारक पर्व के दिन पूर्ण चंद्र आपकी राशि से अष्टम आयु भाव में रहेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। शत्रु भी हावी होने की कोशिश करेंगे। चंद्र के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए रात्रि में ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का कम से कम आपको ग्यारह माला का जप करना चाहिए। इससे विषम परिस्थितियों से आपको मुक्ति मिल सकता है। तुला राशि, आपकी राशि के सप्तम भाव में इस दिन पूर्ण चंद्र विराजमान रहेंगे, जिनके सुप्रभाव से कार्य व्यापार में उन्नति तो होगी ही, विवाह संबंधित वार्ता भी सफल रहेगी, पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा। चंद्रमा की प्रसन्नता तथा सौभाग्य वृद्धि के लिए इस रात्रि को ओम चंद्रमसे नमः मंत्र का कम से कम आपको ग्यारह माला जप करना चाहिए। वृश्चिक राशि, राशि से छठे शत्रु भाव में पूर्ण चंद्रमा आपकी हर प्रकार से रक्षा करेंगे। फिर भी इस दिन किसी को भी अधिक धन उधार के रूप में ना दें। गुप्त शत्रुओं की भी चाल सफल नहीं होगी। उत्तम स्वास्थ्य, धन एवं ऐश्वर्य की वृद्धि के लिए मध्यरात्रि काल में ओम अनंताय नमः मंत्र का ग्यारह माला जप करने से रुके अथवा बिगड़े कार्य शीघ्र बनेंगे। धनु राशि, राशि से पंचम भाव में शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा का होना आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। यदि आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, शासन सत्ता का पूर्ण सुख मिलेगा, सफलताओं की सिलसिला निर्बाध गति से चलता रहे। इसके लिए मध्यरात्रि को ओम सुर स्वामिने नमः मंत्र का कम से कम ग्यारह माला आपको जप करना चाहिए। मकर राशि, राशि से चतुर्थ भाव में पूर्ण चंद्रमा कई तरह के अप्रत्याशित परिणाम दिला सकते हैं। हो सकता है कहीं ना कहीं आपको मानसिक अशांति का सामना करना पड़े, किंतु कार्य व्यापार की दृष्टि से यह योग आपके लिए बेहतर रहेगा। नौकरी में उन्नति तथा सुख शांति वृद्धि के लिए ओम छिन पापाय नमः इस मंत्र का कम से कम ग्यारह माला आपको जप करना आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। कुंभ राशि, राशि से पराक्रम भाव में पूर्ण चंद्र आपके स्वभाव में सौम्यता लाएंगे। आपके द्वारा किए गए सभी कार्यों की सराहना होगी। महिला वर्ग के लिए यह योग उत्तम रहेगा। धर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी तथा रोजगार के नए अवसर उपलब्ध होंगे। मान सम्मान की निरंतर वृद्धि होती रहे, इसके लिए मध्यरात्रि को ओम धनुर्धराय नमः मंत्र का कम से कम आपको इस दिन ग्यारह माला जप करना चाहिए। मीन राशि, राशि के धन भाव में पूर्ण चंद्र आकस्मिक धन प्राप्ति भी करा सकते हैं, किंतु किसी न किसी कारण से पारिवारिक कलह भी बढ़ सकती है। सरकार तथा समाज में किसी बड़े सम्मान की घोषणा भी होने के योग बनेंगे। स्वास्थ्य विशेष करके नेत्र संबंधी विकार से बचते रहें।
ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का आपको इस दिन शरद पूर्णिमा के दिन कम से कम 21 माला का जप करना आपके लिए बहुत ही उत्तम होगा। तो आज आपको अपने राशि के अनुसार क्या मंत्र जाप करनी है, आपको रात्रि के समय में अपने घर के पूजा स्थान में या खुले स्थान में कहीं भी बैठ जाइए, अपने राशि अनुसार इस मंत्र का जप आपको अवश्य करना चाहिए। आपके जीवन में जो भी समस्याएं होगी वो समस्याएं माता लक्ष्मी और चंद्र ग्रह के प्रभाव से खत्म हो जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी आज की रात में ये उपाय को करके अपने मानसिक चिंता को दूर कर सकते हैं और धन की भी प्राप्ति कर सकते हैं। धन्यवाद।